नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
सरकार का पहला बजट जनहितैषी और आम आदमी को राहत देने वाला होगा। जी मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu ने रविवार को अपने गृह विधानसभा क्षेत्र में जनसभा को संबोधित किया। कहा कि सरकार का पहला बजट जनहितैषी और आम आदमी को राहत देने वाला होगा। वहीं सरकार ने जन कल्याण को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हुए ध्यान दे रही है कि प्रदेश की आर्थिक स्थिति को संतुलित किया जाए। वहीं सरकार वित्तीय अनुशासन सुनिश्चित करने को विशेष तरजीह दे रही है। कहा कि क्षेत्र में लोगों को गुणवत्तापूर्ण स्वास्थ्य सेवाएं देने के लिए डॉक्टर राधाकृष्णन चिकित्सा महाविद्यालय के निर्माण में धन की कमी आड़े नहीं आएगी। हिमाचल विश्वविद्यालय में पार्ट टाइम पीएचडी को मिलेगी सुविधा, रेजिडेंसी की शर्त में छूट। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की शैक्षणिक परिषद की अस्थायी समिति की बैठक में यूजीसी के पीएचडी नियम 2022 को अपनाकर प्रदेश विश्वविद्यालय में अपनाने को स्वीकृति दी गई। इसमें पार्ट टाइम पीएचडी करने की सुविधा होगी। वहीं शोधार्थी को पीएचडी करने के लिए लगातार विश्वविद्यालय में उपस्थित रहने की रेजिडेंसी की शर्त में भी राहत मिल सकती है। यह बैठक शनिवार को अधिष्ठाता अध्ययन प्रोफेसर कुलभूषण चंदेल की अध्यक्षता और प्रति कुलपति प्रोफेसर ज्योति प्रकाश की मौजूदगी में शनिवार को हुई। वहीं आपको बता दें कि नए नियमों के तहत पार्ट टाइम पीएचडी का लाभ विश्वविद्यालय से पीएचडी करने वाले स्कूल और कॉलेज शिक्षकों के अलावा नौकरी पेशा लोगों को मिल सकता है। उन्हें पीएचडी करने के लिए लंबी स्टडी लीव की आवश्यकता नहीं रहेगी। इससे स्कूलों और कॉलेजों में शिक्षण कार्य भी कम प्रभावित होगा। वहीं छः माह का रेगुलर कोर्स वर्क पूरा करने की शर्त में रेगुलर और पार्ट टाइम दोनों तरह के पीएचडी में रहेगी। हिम केयर योजना बंद करने की तैयारी कर रही कांग्रेस। जे नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने ऊना में प्रदेश कार्य समिति की बैठक में केंद्र सरकार की उपलब्धियों को गिनाया। वहीं प्रदेश कांग्रेस सरकार पर भी आक्रामक नजर आई। उन्होंने पदाधिकारियों, कार्यकर्ताओं से कांग्रेस के जन विरोधी निर्णयों के खिलाफ जनता को लामबंद करने का आह्वान किया। कहा कि कांग्रेस सरकार हिम केयर योजना को भी बंद करने की तैयारी कर रही है, जबकि आयुष्मान भारत जैसी सर्वश्रेष्ठ योजना को भी ठप करने का प्रयास किया जा रहा है। इस योजना से हिमाचल प्रदेश के लाखों लोगों को लाभ पहुंचा है। मंत्री अनुराग ठाकुर बोले, IT के क्षेत्र में अमेरिका की सिलिकॉन वैली जैसे आगे है भारत, कांग्रेस पर जमकर बरसी। जे केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा कि कांग्रेस नेता केवल झूठे आरोप प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की छवि पर चिपकाने का प्रयास करते हैं, लेकिन फेल हो जाते हैं। वहीं कांग्रेस केंद्र में भी सिर्फ प्रदेश सरकार की बात करती है और केंद्रीय मुद्दे पर बात नहीं कर पाती है। वहीं कांग्रेस पार्टी ने अपने शासनकाल में केवल जनता को गुमराह करने का कार्य किया था। वहीं आपको बता दें कि वह रविवार को ऊना में भाजपा प्रदेश कार्य समिति की बैठक को संबोधित कर रहे थे। कहा कि देश में 2024 लोकसभा चुनाव के लिए 400 दिन रह गए हैं। हम एक बार फिर केंद्र में मजबूत सरकार बनाने जा रहे हैं और हिमाचल प्रदेश में सभी चारों सीटों को फिर भाजपा जीतेगी। वहीं नौ वर्ष पूर्व जब कांग्रेस की सरकार केंद्र में सत्ता में थी तो बारह प्रतिशत महंगाई दर थी। वहीं देश में भ्रष्टाचार का बोलबाला था, लेकिन भाजपा के सत्तासीन होने के बाद तस्वीर बदली है।
पद्मश्री डॉक्टर रणदीप गुलेरिया एम्स बिलासपुर के पहले अध्यक्ष नियुक्त। जे pulmonary medicine and sleep disorder के प्रसिद्ध विशेषज्ञ पद्मश्री डॉक्टर प्रोफेसर रणदीप गुलेरिया को अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान बिलासपुर का पहला अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। वह एम्स की व्यवस्था की निगरानी करेंगे और प्रबंधन को आवश्यक सुझाव देंगे। वहीं डॉक्टर गुलेरिया को अध्यक्ष की ज़िम्मेदारी मिलने के बाद एम्स अपने लक्ष्य की ओर तेज गति से बढ़ेगा। 500 मीटर की लंबी दौड़ की आइस स्केटिंग में कर्नाटक के ओमकारा ने जीता स्वर्ण पदक। जे जनजातीय जिला किन्नौर की नाको झील में आयोजित छह दिवसीय राष्ट्रीय आइस स्केटिंग प्रतियोगिता का रविवार को समापन हो गया। रविवार को 500 और 300 मीटर लंबी दौड़ की आइस स्केटिंग मुकाबले हुए। लॉन्ग ट्रैक स्पीड स्केटिंग में देश भर से आए प्रतिभागियों ने हिस्सा लिया। वहीं लॉन्ग ट्रेस रेस के 500 मीटर दौड़ में कर्नाटक के ओमकारा योगराज और 300 मीटर दौड़ में हिमाचल के रजनीश ने स्वर्ण पदक जीता। सत्ताईस फरवरी से होगी विभिन्न पदों के लिए दस्तावेजों की जाँच की प्रक्रिया। जे पूर्व सैनिक कल्याण निदेशालय के रोज़गार कक्ष में श्रेणी तीन और श्रेणी चार के विभिन्न पदों के लिए दस्तावेज़ प्रक्रिया जल्द शुरू होगी। यह प्रक्रिया सत्ताईस फरवरी से अट्ठाईस मार्च तक होगी। इसमें परिचालक के एक पद, जेल वार्डर शिमला ज़िले के तीन पदों, जेल वार्डर जिला कुल्लू के एक पद, जेई के दस पद, सब फायर ऑफिसर के एक पद के लिए सत्ताईस फरवरी को दस्तावेज़ जांचने की प्रक्रिया पूरी की जाएगी। हमीरपुर का परीक्षा केंद्र पाँच साल के लिए निरस्त, पाँच शिक्षा बोर्ड ने लिया फैसला। जी हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने जिला हमीरपुर के एक परीक्षा केंद्र को पाँच वर्ष के लिए निरस्त किया है। परीक्षा केंद्र को निरस्त करने का फैसला उड़ान दोस्तों के नकल संबंधित रिपोर्ट के बाद लिया गया है। वही जानकारी के अनुसार आपको बता दें कि हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष डॉक्टर निपुल जिंदल ने बोर्ड की ओर से परीक्षा विनियम के नियम के अंतर्गत निहित शक्तियों का प्रयोग करते हुए हमीरपुर के Soldier Convent Senior Secondary School Sado Hamirpur में स्थापित परीक्षा केंद्र पाँच वर्षों के लिए निरस्त कर दिया है। सड़क हादसों में तीन लोगों की गई जान, सात घायल। जे ऊना ज़िले के डंगोली, नंदपुर और लमलेहड़ा गाँव में हुए सड़क हादसों में तीन लोगों की जान चली गई, सात लोग घायल हो गए। गंभीर रूप से जख्मी चार लोगों को प्राथमिक उपचार के बाद पीजीआई रेफर कर दिया गया। बाकी का उपचार स्थानीय अस्पताल में चल रहा है। वहीं पुलिस ने केस दर्ज कर जाँच शुरू कर दी है। थाना सदर के तहत आते डंगोली गाँव में रविवार सुबह दो कारों में भीषण टक्कर हो गई। हादसे में एक महिला की मौत हो और सात लोग बुरी तरह से घायल हो गए। कांग्रेस के तुगलकी फरमानों का विरोध करेगी भाजपा, पार्टी पूरे प्रदेश में चलाएगी सिग्नेचर कैंपेन। जे भाजपा के पूर्व मुख्यमंत्री एवं नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि उनकी पार्टी पूरे प्रदेश भर में सिग्नेचर कैंपेन के माध्यम से कांग्रेस तुगलकी फरमानों का विरोध करेगी। वहीं जयराम ठाकुर ने कहा कि जब से यह कांग्रेस सरकार हिमाचल प्रदेश में बनी है, तब से संस्थानों को बंद करने की निरंतर प्रक्रिया चल रही है और अब हिमाचल प्रदेश में 620 से अधिक कार्यालय बंद हो चुके हैं। वहीं जयराम ठाकुर ने रविवार को यहां प्रदेश कार्य समिति को संबोधित करते हुए कहा कि भाजपा सरकार ने सभी कार्यालयों को कैबिनेट और डिपार्टमेंटल अप्रूवल के बाद ही खोला था और कांग्रेस सरकार ने इसके बावजूद यह कार्यालय बंद कर दिए हैं। यह कार्यालय जनता की डिमांड पर खुले थे और अब भाजपा जनता के सहयोग से इन कार्यालय को वापस खोलाने जा रही है। वहीं भाजपा पूरे प्रदेश भर में सिग्नेचर कैंपेन के माध्यम से कांग्रेस के इस तुगलकी फरमान का विरोध करेगी।
मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार नादौन पहुंचे सुक्खू, जगह जगह हुआ जोरदार स्वागत। जी मुख्यमंत्री का पदभार ग्रहण करने के उपरांत ठाकुर Sukhvinder Singh Sukhu के आज पहली बार नादौन पधारने पर क्षेत्र में उत्सव जैसा माहौल रहा। वहीं हजारों लोग फूल मालाएं लेकर जगह जगह अपने चहेते नेता का स्वागत करने के लिए सड़क किनारे कतारबद्ध थे। वहीं युवा महिला के साथ साथ बुजुर्गों में मुख्यमंत्री के आगमन को लेकर जबरदस्त उत्साह था। वहीं महिलाओं ने पारंपरिक गीतों के साथ उनका स्वागत किया। वहीं मुख्यमंत्री Sukhvinder Singh Sukhu ने इस अवसर पर विनम्रतापूर्वक सभी का अभिवादन स्वीकार किया। वहीं पक्का घरों में लोगों ने आतिशबाजी और ढोल नगाड़े के बीच पारंपरिक नृत्य के साथ खुशी का इजहार किया। रोहतांग सहित ऊंची चोटियों पर गिरे बर्फ के फाहे, 150 सड़कें अभी भी बंद। जय हिमाचल प्रदेश में रोहतांग सहित ऊंची चोटियों पर रविवार को बर्फ के फाहे गिरे हैं। ऊंचे क्षेत्र में हिमपात से अब तक करीब 150 सड़कें बंद हैं। इनमें सबसे ज्यादा 131 सड़कें लाहौल स्पीति में अवरुद्ध हैं। नौ सड़कें चंबा, तीन कुल्लू, तीन किन्नौर और दो कांगड़ा जिले में अवरुद्ध हैं। वहीं आपको बता दें कि बिजली के साथ ट्रांसफार्मर और पेयजल की आठ योजनाएं भी ठप हैं। वहीं मौसम केंद्र शिमला का पूर्वानुमान है कि राज्य में सोमवार को निचले क्षेत्र में मौसम शुष्क रहेगा। वहीं मध्यवर्ती और ऊंचे पहाड़ी क्षेत्र में 6 फरवरी को हल्का हिमपात और बारिश हो सकती है। सात और आठ फरवरी को मौसम साफ रहने का पूर्वानुमान है। इग्नू के यूजी प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों के लिए चार जिलों में बनेंगे अतिरिक्त परीक्षा केंद्र। जे प्रदेश सरकार के फैसले के बाद हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के दूरवर्ती शिक्षण संस्थान इग्नू के स्नातक स्तर के बीए और बीकॉम डिग्री कोर्स के प्रथम सेमेस्टर के विद्यार्थियों के लिए चार जिलों में अतिरिक्त परीक्षा केंद्र स्थापित किए जाएंगे। वहीं इग्नू के कार्य क्षेत्र को पहले की तरह से सभी बारह जिले में रखे जाने के निर्णय के अनुसार विद्यार्थियों को यह राहत दी गई है। इसके तहत बीए और बीकॉम के सरदार पटेल विश्वविद्यालय के अधीन आने वाले जिलों के छात्र अपने जिलों में परीक्षा दे सकेंगे। उन्हें अब HPU या इसके तहत आने वाले जिलों के केंद्र में आने की जरूरत नहीं रहेगी। चलिए मैं चलते हैं आज की आखिरी खबर। धूमल बोले 2024 में चारों लोकसभा सीटें जीतेगी भाजपा, कांग्रेस सरकार पर भी बोला हमला। जी भाजपा के वरिष्ठ नेता एवं हिमाचल प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री प्रेम कुमार धूमल ने कहा कि राज्य में कांग्रेस पार्टी की सरकार इंतजार की सरकार बन गई है। धूमल ने ऊना में कहा कि लोग कांग्रेस पार्टी की घोषणाओं के पूरा होने के इंतजार कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि कांग्रेस जो भी घोषणा करती है जनता उसको पूरा होने का इंतजार करती रहती है, चाहे वह पुरानी पेंशन योजना हो या महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये प्रतिमाह देने का वादा हो, जनता सभी वादों का इंतजार कर रही है। दोस्तों आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best. जय हिंद, जय हिमाचल।